राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के कर्ताधर्ता हनुमान बेनीवाल की साफगोई और जनता के साथ उनके जुड़ाव की वजह से ही मतदाताओं के मानस पर वे हमेशा छाए रहते हैं। और फिलहाल हम जिस बात की चर्चा कर रहे हैं वो है जातिगत और धार्मिक परंपराओं से अलग हटकर उनका निष्पक्ष ढंग से संसद में जिस तरह से उन्होंने जोधपुर गैस मामले को उठाया, उसके बाद उनके धुर विरोधी भी अब उनके प्रशंसक बनते नजर आ रहे हैं। हम आपको बता दें कि इस पूरे मामले को उन्होंने गुरुवार को संसद में उठाया था और मुआवजे की मांग की थी। उन्होंने जिस ढंग से इस पूरे मामले को उठाया, उसके बाद जातिगत राजनीति से अलग हटकर अब राजपूत समाज के जाजम पर भी उनकी प्रशंसा हो रही है। जोधपुर में जहां समाज की ओर से धरना दिया जा रहा है, वहां भी वक्ताओं ने हनुमान बेनीवाल के ओर से किए गए इस पूरे कार्य की प्रशंसा की गई। इतना ही नहीं, सीकर के राजू ठेठ हत्याकांड के बाद जिस तरह से राजपूत समाज के युवा नेताओं की ओर से कड़वाहट भरे बयान दिए गए थे, उसके बाद अब जब संसद में हनुमान बेनीवाल ने समाज की इस पूरे मामले को उठाया, उसके बाद से ही अब समाज की जाजम तो जाजम, अब तो युवा नेता भी उनके प्रशंसक होते नजर आ रहे हैं। उनके धुर विरोधी कहे जाने वाले सुखदेव सिंह गोगामेड़ी ने भी उनके इस कदम की प्रशंसा की है। हनुमान बेनीवाल का कुछ स्वभाव ही ऐसा है कि वे आम आदमी के साथ जुड़ते हैं। जातिगत और धार्मिक मान्यताओं से अलग वे एक आम आदमी के साथ मुसीबत में खड़े होते हैं और यही वजह है कि लोकसभा में उन्होंने जोधपुर गैस कांड को जिस ढंग से उठाया, उसके बाद राजपूत समाज के लोगों में उनका कद बढ़ा है, उनकी ग्राह्यता भी बढ़ी है, तो लोग उनका सम्मान भी कर रहे हैं। और यही कारण है कि लगातार राजपूत समाज की ओर से जो बयान आ रहे हैं उनमें हनुमान बेनीवाल के प्रति धन्यवाद जताया जा रहा है। अब यही अगर आगे चलकर रवैया रहता है तो निश्चित तौर पर हनुमान बेनीवाल जातिगत और धार्मिक राजनीति से ऊपर उठकर सर्वमान्य नेता के तौर पर स्थापित होने जा रहे हैं।